हेलो बच्चों, अब तक हमने पढ़ा था कि किस तरह से वन देवता है वो राजा राम को कहते हैं कि आज के परिप्रेक्ष्य को लेकर के कि कितने ही हैं वो राजा है, वो अपने प्रजा के लिए योजनाएँ बनाता है, लेकिन वो योजनाएँ अगर अंत तक, अंतिम छोर तक, अंतिम व्यक्ति तक नहीं पहुँचती है तो उस योजनाओं का कोई मतलब नहीं है। तो यही वो कहते हैं यहाँ पर कि वो योजनाएँ ऐसे आदिवासियों तक भी पहुँचे, भले ही उन लोगों को न मिले ये सुनने को। एक मिनट, हाँ, भले ही उन लोगों को साधन ना मिले, लेकिन उन लोगों को पेट भरने के लिए ईंधन यानी साधन, पेट भरने के लिए भोजन या पेट भरने के लिए अन्न जरूर मिले। आगे फिर कहते हैं वन देवता, ये चना अपने चबाकर हाथ चाटेंगे या रहेंगे मौन अपना पेट काटेंगे। काम करने में इन्हें लज्जा नहीं लगती, क्या भली इनकी तुम्हें सज, सज्जा नहीं लगती। ये बुरी करतूत मैं भी कम नहीं है, जहाँ झक मारते मरते वहीं। मद पिए भंवरे बने गुंजारते, भूल जाते जीतते कब हारते। तो वन देवता है राज्य के दबे कुचले व्यक्तियों के बारे में राम को बता रहे हैं कि इनकी स्थिति बड़ी ही भयावह है और आपकी तरफ से भी इन जैसे लोगों पर कोई ध्यान नहीं दिया जाता है। तो वे कहते हैं कि वन देवता वन में के में अतिथि के रूप में पधारे राम से उस प्रदेश में रहने वाले लोगों की परिस्थिति से अवगत करा रहे हैं और कहते हैं, बता रहे हैं कि ये अधमरे निरक्षर भूखे लोग हैं जिनको राज्य की तरफ से कोई भी सहायता नहीं मिलती है। तो वन देवता आगे कहते हैं, उन्हीं लोगों के बारे में बताते हुए कहते हैं कि ये लोग ऐसे हैं कि अपने ही चने चबाकर हाथ चाटेंगे, अर्थात ये हमेशा स्वयं का ही खाते हैं या फिर अपने पेट को काटकर भूखे भूखे पेट रहेंगे, फिर भी मौन धारण रखेंगे या रहेंगे मौन, अपना पेट काटेंगे। इन्हें कोई भी कार्य को करने में शर्म नहीं लगती, काम करने में इन्हें लज्जा नहीं लगती। ये लोग हर छोटा बड़ा कार्य कर लेंगे। वन देवता राम से पूछते हैं कि ऐसे गरीब भूखे लोगों को व्यवस्थित करना, क्या भली इनकी तुम्हें कोई सज्जा नहीं लगती। तो गरीब भूखे लोगों को व्यवस्थित करना, सुखी करना, क्या आपको अच्छा नहीं लगता। ये भूखे नंगे लोग जिन्हें आप धन वस्त्र देकर या रोजगार देकर निर्भर बना रहे हैं, इनको समाज की धुरी में लाना आपको अच्छा नहीं लगता। ये बुरी करतूत में भी कम नहीं। आगे उन लोगों की ही स्वभावगत आदतों को बताते हुए वन देवता कहते हैं कि यद्यपि ये अनपढ़ गंवार लोग किसी बुरे कृत्य को करने में भी कम नहीं हैं, अर्थात ये लोग बुरे कर्म में भी प्रवृत्त रहते हैं, है जहाँ झक मारते मरते वहीं, जहाँ इनको कुछ नहीं मिलता है, सिर्फ झक मारकर वापस आना है, वहीं जाकर ये लोग मरते हैं, अर्थात बार बार जाते हैं, ये वहीं मदिरा पान करके पड़े रहते हैं। मद पिए भंवरे बने गुंजारते, भूल जाते जीतते कब हारते। तो ये मदिरा पान करके पड़े रहते हैं। जिस प्रकार भंवरा फूल के पास मंडराता रहता है, उसी प्रकार ये सब बुरे कर्म जैसे मदिरा पान, जुआ खेलना, हारना जीतना, इन सब में लगे रहते हैं। और कहने का कवि का आशय मतलब यही है कि इनके माध्यम से राम को उसके राज्य के एक कमज़ोर पक्ष से अवगत करा रहे हैं। यहाँ पर वन देवता जो राज्य से कटा, सड़ा और गला हुआ है, जिसके हर तरह इस तरह से रहने से संपूर्ण राज्य प्रगति नहीं कर सकता है। तो यहाँ पर राजा के कर्तव्य का भान कराया गया है और तत्कालीन व्यवस्था पर भी चोट की गई है और झक मारना मुहावरे का प्रयोग भी हुआ है। बच्चों, आगे फिर हम देखते हैं। यदि इन्हें कोई चढ़ा दे शान पर, खेल जाए तुरंत अपनी जान पर, भूमि पर इनके कल कलोरे कूजते, चाँद सूरज आग सबको पूजते। अग्नि से ही प्राप्त सारी सिद्धि है, अग्नि में ही व्याप्त इनकी रिद्धि है, यह जलाती है इन्हें दावाग्नि या जलाती है इन्हें जठराग्नि। जागते सोते तुम्हारा नाम जपा करते हैं निपट निष्काम, याद शबरी की इन्हें सब बात, जोहते हैं बाट ही दिन रात। तो आगे यहाँ पर फिर वो कहते हैं वन देवता ऐसे ही लोगों की समस्या को राम के सामने प्रकट करते हुए कि उनका मानना है कि राज्य का एक भाग अगर पीड़ित है, या वो कहते हैं कि, कि ये मजबूर लोग ऐसे दृढ़ निश्चयी निश्चय वाले हैं कि क्या है कि यदि इन्हें कोई चढ़ा दे शान पर, खेल जाए तुरंत अपनी जान पर, कि ऐसे दृढ़ निश्चय वाले हैं कि जाए चाहे इन्हें धार की मशीन पर भी चढ़ा दिया जाए या फिर कहते हैं इनको तलवार की धार पर भी चढ़ा दिया जाए तो ये तुरंत अपनी जान पर खेल जाएंगे। भूमि पर इनके कलोरे कूजते, चांद सूरज आग सबको पूजते। किसी भी बात की परवाह किए बिना साहसी व हिम्मती लोग आपके एक आदेश के लिए कुछ भी कर सकते हैं।
भूमि पर इनकी बनाई हुई वस्तुएँ चारों तरफ मिलती है, अर्थात हस्तशिल्प कार्यों में भी ये काफ़ी कुशल हैं। आस्था इन, इनकी इतनी अधिक है कि आग, चाँद और सूरज सबको ईश्वर मानकर उनकी पूजा करते हैं। अग्नि से ही प्राप्त सारी सिद्धि है, अग्नि को ही ये अपना सर्वस्व मानते हैं। हमारे जितने भी देख लीजिए आदिवासी या पूर्वज या जो मनुष्य की सभ्यता के निशान हैं, तो उन्होंने सबसे पहले शुरुआत ही कहते हैं विस्मय यानी अग्नि से ही हुई थी उनकी। आगे है, अग्नि में ही व्याप्त इनकी रिद्धि है। अग्नि की उपासना करके इनको सारी सिद्धियाँ प्राप्त हैं। इनकी सुख शांति सभी अग्नि में ही समाहित है। यह जलाती है इन्हें दावाग्नि या जलाती है इन्हें जठराग्नि। बहुत बड़ी बात है कि वन प्रदेश में लगी हुई आग इन्हें जलाती है, यानी चारों ओर जब दावाग्नि कहते हैं जिसको, पेड़ की घर्षण से लगने वाली आग होती है, तो ये जो वन में लगने वाली आग है इन्हें जलाती है, यानी इनका समूल नष्ट कर देती है। घर, परिवार, मकान, सारे सब चीज़ें समाप्त हो जाती है। अर्थात वन प्रदेश में आई मुसीबतें इन्हें पीड़ित करती हैं, दुखी करती हैं, या पेट की आग या जलाती है इन्हें जठराग्नि, या फिर इनको उनकी पेट की आग जठराग्नि कहते हैं उसको, तो उसको पेट की आग अर्थात भूख इन्हें जलाती हैं। वन देवता राजा राम को फिर बताते हैं कि ये निरीह लोग जो जागते सोते तुम्हारा नाम जपा करते हैं निपट निष्काम, कि ये निरीह लोग रात दिन सिर्फ तुम्हारा ही नाम जपते हैं, अर्थात तुम्हारा ही स्मरण करते हैं, बिना स्वार्थ सिद्ध सिर्फ आपको ही याद करते हैं। याद शबरी की इन्हें सब बात, क्योंकि इन्हें अपनी शबरी की कही हुई वे सारी बातें याद है जो इन्हें वो आपके बारे में बता कर गई हैं। जो हते हैं बाट ही दिन रात। कहने का आशय यही है कि सबरी ने इन्हें राम का गुणगान एवं भक्ति करना सिखाया है कि किस प्रकार आपने सभी भेदभाव मिटाकर उसके हाथ से बेर खाए थे और सबरी का कल्याण किया था। तो यही इस बातें उनको, इसलिए रात दिन ये सिर्फ तुम्हारे आने का रास्ता देखते रहते हैं कि कब आकर तुम इनका कल्याण करोगे, इनके दुखों को से कब मुक्ति इनको दिलाओगे। तो यहाँ पर पौराणिक कथा के माध्यम से है राम का समत्व भाव को प्रकट किया गया है। और आगे फिर वो कहते हैं, झोपड़ों के झोपड़ों के बीच झूठे झूठे बेर, झूठे होगा, झूठे बेर सबरियों ने कर लिए हैं ढेर, यदि तुम्हारा आगमन ले जान, नाच उठेगी गुंजा कर गान, लीप गोबर से धुमेला धाम, साग पात परोस देंगी राम, पर इन्हें संवेदना से ही नगरवासी समझते मृगमीन। दंड देने हेतु दंडक में यहाँ तुम आ गए।
एक क्षण सोचो कहाँ पर थे, कहाँ तुम आ गए। अब यहाँ पर वन देवता और राम के मध्य वार्तालाप चल रहा है तो वन देवता राम को दंडक वन में पधारने पर उनसे इन वनवासियों के बारे में, उनके दुख और पीड़ा के बारे में बताते हैं और वे कहते हैं कि कि तुम्हारे यहाँ पधारने की खुशी में ये सब की सब, वो कहते हैं कि आपके आने की खबर सुनकर अपने अपने झोंपड़ों के मध्य झूठे बेरों का ढेर लगा लिया है कि जो झोपड़ों के बीच झूठे बेर सबरियों ने कर लिए हैं ढेर, यदि तुम्हारा आगमन ले जान, नाच उठेगी गुंजा कर गान। तो कहते हैं इतने वो सोचेंगे राम आएँगे राम आएँगे, तो उन्होंने झूठे बेर खा खा करके, झूठे कर करके वहाँ एक ढेर बना लिया है। और साथ ही तुम्हारे यहाँ पधारने की खुशी में ये सब सबकी सब गीत गाती हुई नाच उठेंगी। लीप गोबर से धुमेला धाम, साग पात परोस देंगी राम। धुएँ से भरे अपने घरों को लीप पोत करके ये साग पात सब तुम्हारे सामने परोस देंगी। पर इन्हें संवेदना से हीन। कवि का कहने का मतलब यही है कि जंगल में रहने वाले सीधे साधे सरल हृदयी लोग हैं और आपके आने की खुशी में जो कुछ है इनके पास निस्वार्थ भाव से आपके सामने परोस देंगे। छल कपट इन्हें आता नहीं है और नगरवासी, हाँ छल कपट इन्हें आता नहीं आता है। नगरवासी समझते मृगमीन और निस्वा नगरवासी इन्हें हिरण और मछली के समान समझते हैं, जिनका सिर्फ शिकार किया जा सकता है। नगरवासी इन्हें संवेदना से हीन वन्य पशु ही समझते हैं। आखिर वो फिर इसी क्रम में कहते हैं कि दंड देने हेतु दंडक में यहाँ तुम आ गए कि हे राम, तुम ऐसे निरीह निरपराध सीधे सरल लोगों को हर दंड देने के लिए तुम वन में आए। एक क्षण के लिए भी तुम अपनी स्थिति पर विचार करो कि तुम एक क्षण सोचो कहाँ पर थे, कहाँ तुम आ गए, कि एक क्षण विचार करो कि तुम कहाँ थे और कहाँ आ गए। यहाँ कवि का भाव यही है कि राम एक समय तुम इतने दयालु, भेदभाव रहित, सबके लिए कल्याणकारी एवं दंड प्रावधान से दूर सबको स्नेह करने वाले थे। मार्ग में जो आते उन सभी का हित करते चले जाते थे। और आज स्थिति यह है कि तुम नगर में राजपाट भोगने वाले राजा कमजोर को सजा देने वाले बन गए। तुम्हारी स्थिति उच्चतर से निम्नतर हो गई। तो राम के व्यवहार परिवर्तन पर कटाक्ष किया है वन देवता ने। भाषा तो सरल है ही, बाकी हम कल करेंगे बच्चों। धन्यवाद।